कोरोना के आंकड़े लगातार परेशान कर रहे हैं और हर रोज इसमें इजाफा भी हो रहा है। कोरोना संक्रमण के इन आंकड़ों के कुछ शहर ऐसे हैं जो लगातार देश की चिंता का विषय बने हुए हैं। ये वो शहर हैं जहां कोरोना के मामले सबसे ज्यादा हैं, जिनकी वजह से इन्हें corona hotspot कहा जाने लगा है। पांच शहरों की तस्वीर आपके सामने है: मुंबई, दिल्ली, नोएडा, इंदौर और जयपुर, जहां पर संक्रमण के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं और ये परेशानी बढ़ा रहे हैं। कोरोना केस 2073 मुंबई में, वहीं इंदौर की अगर बात कर लें, यहां पर भी मामलों में इजाफा, कुल केस 842, कोरोना केस 491। अगर बात जयपुर की करें, वहीं दिल्ली की अगर बात करें तो एक बार फिर से यहां मामलों में इजाफा देखा गया है और नोएडा में भी लगातार मामले बढ़ते जा रहे हैं।
मध्य प्रदेश में कोरोना का त्राहिमाम है। कोरोना संक्रमितों के आंकड़े लगातार ऊपर की तरफ जा रहे हैं। ऐसा कोई दिन नहीं बीत रहा जो राहत का संदेशा लेकर आए। आज सुबह स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने कोरोना को लेकर जो आंकड़े जारी किए, उसके मुताबिक मध्य प्रदेश में कुल 1120 कोरोना केस हैं, जिनमें 64 ठीक हो चुके हैं, लेकिन 53 लोगों की मौत हो चुकी है। पिछले 24 घंटे में मध्य प्रदेश में जो 361 केस सामने आए हैं, उनमें सबसे ज्यादा केस 245 इंदौर से हैं। इससे कोरोना के कुल मामलों की संख्या बढ़कर 842 हो गई है। कोरोना की वजह से कल इंदौर में 8 लोगों की भी मौत हुई है। इससे मृतकों का आंकड़ा इंदौर में 47 तक पहुंच गया है।
कल तक जो हमारे इंदौर के आंकड़े थे वो 586 थे। इसके पश्चात दिन भर में जो दिल्ली से रिपोर्ट प्राप्त हुई है वो 218 की है। इंदौर के एमजी मेडिकल कॉलेज से जो रिपोर्ट प्राप्त हुई वो 26 की है। इस तरह से कुल 244 लोगों की पॉजिटिव रिपोर्ट प्राप्त हुई है और इसे जोड़कर कुल मिला के 830 लोग ऐसे हैं जो कि पॉजिटिव पाए गए हैं इंदौर में।
इंदौर के अलावा भोपाल में भी मामला बेकाबू है, लेकिन अब खंडवा, उज्जैन और खरगोन के रूप में नया hotspot सामने आया है। उज्जैन में 30, खरगोन में 39 और खंडवा में 33 मामले सामने आए हैं।
इंदौर में कोरोना पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा बीते कुछ दिनों में तेजी से बढ़ा है। ये आंकड़ा बढ़कर 850 पॉजिटिव मरीजों तक पहुंच गया, तो वहीं 47 लोगों की इससे अब तक मौत भी हो चुकी है। सरकार का कहना है कि आंकड़े इसलिए तेजी से बढ़ रहे हैं क्योंकि टेस्टिंग भी अब तेजी से हो रही है और इसलिए आने वाले दिनों में भी पॉजिटिव मरीजों के आंकड़ों में बढ़ोतरी संभव है। लेकिन सरकार का मानना है कि इससे उसे पॉजिटिव आए मरीजों की जल्द से जल्द इलाज करने की सुविधा भी मिल रही है और इसलिए आने वाले दिनों में मध्य प्रदेश में जो मौतें हो रही हैं कोरोना की वजह से, उसे कम करने में काफी मदद भी मिलेगी।
एमपी में शिवराज सिंह ने ऐसे वक्त में सत्ता संभाली जब कोरोना वायरस राज्य में दस्तक दे चुका था। ऐसे में अपने सूबे को कोरोना के नुकसान से बचाना शिवराज के लिए बड़ी चुनौती है। इंदौर से धर्मेंद्र शर्मा के साथ रवीश पाल सिंह, भोपाल, आज तक।
मध्य प्रदेश का रुख करेंगे, जहां पर कोरोना के बढ़ते मामलों पर अब कांग्रेस ने शिवराज सरकार को घेरना शुरू कर दिया है। देखिए ये जुबानी जंग।
पहले ये रोग काफी फैल चुका था। आश्चर्यजनक रूप से फरवरी और मार्च के महीने में जो मृत्यु का आंकड़ा वहां अधिक हुआ था, मतलब रोग पहले से था, निदान की कोई व्यवस्था ही नहीं की गई और इसलिए वहां पेशेंट्स एक विशेष इलाके में बढ़े, 3-4 बस्तियों में बढ़े। अगर आप देखेंगे तो पॉजिटिव जो पेशेंट्स हैं उनका 80% से ज़्यादा हिस्सा वहीं से आता है। उनके लिए हमने अलग रणनीति बनाई। पहले कई तरह की गलतफहमियां थी, <clears throat> इलाज कराने में कई तरह की बाधाएं आई, लेकिन उन बाधाओं को दूर किया और अब सारे इंदौर को एक किया।
600 तक की स्थिति पहुंच गई है। आंकड़ा जी ये बड़ा, इसका मूल कारण है कि सरकार का फेलियर मैनेजमेंट। आपने अधिकारी नए भेज दिए, अधिकारी नए भेजे तो टास्क फोर्स बना दिया, कौन उन पर कंट्रोल करेगा, कोई स्थिति नहीं है। किट और जो मेडिकल इक्विपमेंट लगने थे उनकी बहुत ज़्यादा कमी हुई। फिर चूंकि राशन की वितरण की व्यवस्था सही नहीं थी तो लोगों में होच-पोच रहा और लॉकडाउन का उतना सही तरीके से गरीबों ने पालन नहीं किया। ऐसे कई बद इंतजामी इस सरकार ने की और उसी का नतीजा रहा कि इस इंदौर को उसकी सजा मिली।
मध्य प्रदेश के बाद बात अब राजस्थान की करेंगे, जहां पर कोरोना केस में गुलाबी शहर जयपुर सबसे आगे चल रहा है। जयपुर का एक इलाका रामगंज कोरोना का hotspot बना हुआ है।
ये है जयपुर का रामगंज इलाका। आम दिनों में जिंदगी से भरपूर रहने वाला ये इलाका इन दिनों खौफ और सन्नाटे की बस्ती बन गया है। लॉकडाउन की वजह से दूर दूर तक शांति फैली है, लेकिन इस शांति के भीतर कोरोना वायरस का गहरा खौफ शामिल है। जयपुर का रामगंज इन दिनों कोरोना का रेड जोन बना हुआ है, यानी कोरोना का hotspot. स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक राजस्थान में कोरोना के कुल 1169 मामले हैं, जिनमें 163 ठीक हो चुके हैं और 3 की मौत हो चुकी है। अगर राजस्थान के शहरों की बात करें तो जयपुर से सबसे ज्यादा 491 केस आए हैं, भरतपुर से 43, जोधपुर से 133, टोंक से 77 और कोटा से 90 केस आए हैं। जयपुर के 491 केस में अकेले रामगंज इलाके से करीब 80 केस हैं।
सरकार का दावा है कि राजस्थान के लिए बड़ा सिरदर्द बने रामगंज में अब सुधार हो रहा है। देश के सबसे ज्यादा संक्रमित जगह बनने वाले रामगंज से अच्छी खबर आई है कि पिछले 48 घंटे में मात्र 3 कोरोना पॉजिटिव आए हैं। हालांकि रामगंज जैसे इलाके जोधपुर और कोटा में पैदा हो गए हैं। सरकार के लिए चुनौती होगी वहां भी काबू पाया जाए।
राजस्थान देश के उन 5 राज्यों में है जहां कोरोना के 1000 से ज्यादा मामले दर्ज हुए हैं। कोरोना को भगाने के लिए सरकारी स्तर पर तो कोशिशें हो ही रही हैं, लोग धार्मिक अनुष्ठान का भी सहारा ले रहे हैं।
भूत पिशाच निकट आवे, महावीर जब नाम सुनावे।
दौसा के मेहंदीपुर बालाजी मंदिर में हवन यज्ञ किया जा रहा है।
सब पीरा जपत निरंतर।
मानव समाज को बचाने के लिए कोरोना को हराना ही होगा। पूजा पाठ, यज्ञ, हवन अपनी जगह है, लेकिन आप अपना ख्याल रखें। सामाजिक दूरी और दूसरे उपायों पर सख्ती से अमल करें। कोरोना की चेन उसी से टूटेगी। शरद कुमार, जयपुर, आज तक।
और कोरोना केस में देश की राजधानी दिल्ली और मुंबई के बाद अकेला वो महानगर बन गया है जहां कोरोना संक्रमितों की संख्या 1500 के पार पहुंच गई है। दिल्ली से सटे नोएडा में भी यही हाल है। यहां पर मरीजों की संख्या बढ़ने का सिलसिला अब भी जारी है। नोएडा कोरोना में यूपी का hotspot माना जाता है।
ये तस्वीर शिवाजी नगर के गोवंडी इलाके की है। गोवंडी का इलाका corona hotspot के रूप में सामने आया है, लेकिन लोगों की लापरवाही देखिए। ये तस्वीर कल की है। लोग आम दिनों की तरह आवाजाही करते नजर आए। सामाजिक दूरी की नसीहत की धज्जियां उड़ती दिखीं इस तस्वीर में।
ये इतनी गति से इसमें स्प्रेड हो रहा है, सरकार ने इस संबंध में कड़क कदम उठाने चाहिए। हम वर्ली कोलीवाड़ा जिजामाता नगर में ढीले पड़े, जिसके कारण आज वहां की संख्या 350 से ज्यादा और उससे डबल क्वारंटाइन है। इन एरिया को वर्ली कोलीवाड़ा मत बनने दीजिए, यही प्रार्थना।
जरा महाराष्ट्र के आंकड़े देख लीजिए। महाराष्ट्र में अब तक कोरोना के 3200 से ज्यादा केस आ चुके हैं। इनमें 286 मामले तो पिछले 24 घंटे में आए हैं। महाराष्ट्र में कोरोना से 194 लोग जान गंवा चुके हैं। ये देश के किसी भी राज्य की तुलना में सबसे ज्यादा है। महाराष्ट्र में मुंबई शहर कोरोना का सबसे ज्यादा शिकार है। यहाँ पिछले 24 घंटे में 257 केस आए हैं। इस तरह मुंबई में कोरोना के कुल केस 2000 से ऊपर हो गए हैं। इनमें से 117 लोगों की मौत भी हो चुकी है।
महाराष्ट्र में कोरोना पॉजिटिव केसेस का आंकड़ा अब 3200 के पार हो गया है। इसमें से केवल मुंबई में 2073 केस हैं और करीब 117 लोगों की सिर्फ मुंबई में मृत्यु हो गई है। मृत्यु के बढ़ते नंबरों को देखते हुए महाराष्ट्र सरकार ने एक स्पेशल टास्क फोर्स का गठन किया है। इस टास्क फोर्स में सरकारी और प्राइवेट डॉक्टर दोनों ही शामिल हैं, जो कि जो भी डॉक्टर कोरोना वायरस पेशेंट्स को ट्रीट कर रहे हैं, उनका इलाज कर रहे हैं, उनकी मदद करेंगे। एक हॉटलाइन के जरिए इन एक्सपर्ट डॉक्टर्स को कोई भी डॉक्टर कांटेक्ट कर सकता है और ट्रीटमेंट के लिए टिप्स ले सकता है, ट्रीटमेंट के लिए बातचीत कर सकता है।
कोरोना को रोकना महाराष्ट्र सरकार के लिए बड़ी चुनौती है, लेकिन इसमें कामयाबी सिर्फ सरकारी कोशिशों से संभव नहीं, हर नागरिक को इसमें सहयोग करना होगा। दिव्येश सिंह, मुंबई, आज तक।
ये तस्वीर शिवाजी नगर के गोवंडी इलाके की है। गोवंडी का इलाका कोरोना hotspot के रूप में सामने आया है, लेकिन लोगों की लापरवाही देखिए। ये तस्वीर कल की है। लोग आम दिनों की तरह आवाजाही करते नजर आए।
कोरोना को हराने के लिए संक्रमण का चेन तोड़ना बेहद जरूरी है, लेकिन संक्रमण की चेन होम डिलीवरी के बावजूद बढ़ गई है। ये मामला कितना गहरा है, इस पर ताजा मामला एक होम डिलीवरी बॉय को लेकर है जिसमें कोरोना का संक्रमण पाया गया। इसी पर देखिए आज तक की ग्राउंड रिपोर्ट।
जायके की ये गलियां कभी गुलजार हुआ करती थी। जो खुद से नहीं जा सकता था खाने वो घरों पर डिलीवर करवाता था। अब एक व्यक्ति के संक्रमित होने के बाद से आशंकाएं और भी बढ़ी हैं, लेकिन आज हम इन डिलीवरी बॉयज से बातचीत करके आपको बताएंगे कि दरअसल इनकी जिंदगी में किस तरह की उथल पुथल मची। आजकल क्या आपकी कमाई पर असर पड़ा?
बहुत असर पड़ा है मैम, बिल्कुल। जब आप देख रहे हैं पूरे सिटी में टोटल 4 रेस्टोरेंट खुले हैं, तो जनरल सी बात है कि ऑर्डर बहुत कम हो गए। और जो पहले हम 20 ऑर्डर कर लेते थे वो आजकल 6 ऑर्डर करने में पूरा 12 घंटे लग जाते हैं। लिमिटेड हो गए बहुत, बिल्कुल।
घर चलाने में समस्या, घर में कौन कौन है,
ये कोई कहने वाली बात तो सब वो तो है ही है, जनरल सी बात है। जब कमाई जब 30% रह जाएगी, 25% रह गई तो परेशानी है। लेकिन यह फिर भी यह है कि छोटे छोटे बच्चे हैं, हम ये सोच के आ जाते हैं चलो दूध सवेरे दूध का ही खर्चा निकल जाए, दूध का ही आ जाए, थोड़ा ये आ जाए, इसलिए है। बाकी तो है नहीं काम बिल्कुल भी।
कैसे आप लोगों को पेमेंट होता है?
वीकली होता है, जो हम काम करते हैं पर डे वो हमें मिलता है।
आजकल कितना असर पड़ा है?
बहुत ज़्यादा असर पड़ा हुआ है।
घर में कितने लोग हैं, कितने सदस्य हैं, क्या और भी लोग कमाते हैं?
नहीं, घर में सिंगल कमाने वाले हैं, घर में 5 मेंबर्स है, 2 सिस्टर है, माँ है, एक भाई है।
कितने पैसे ले जा पाते हैं आप?
पहले तो हम ज़्यादा ले लेते हैं, लेकिन आजकल वही 400-500 रुपये के काम हो जाए वो भी बहुत है।
बहुत मुश्किल आ रही है
बहुत ज़्यादा मुश्किल आ रही है।
उसमें। जब आप लोग किसी के घर जाते हैं, क्या तरीका होता है आपको डिलीवरी देने का?
मेरा जो तरीका होता है, मैं कस्टमर को कहता हूँ या तो आप नीचे आके स्वयं लेके जाएं। मैं ज़्यादातर कस्टमर के घर तक जाने की कोशिश करता ही नहीं है, न जा पाता हूँ, क्योंकि सेफ्टी हमारी और कस्टमर की बहुत ज़्यादा जरूरी है। कुछ कस्टमर नहीं मानते तो मैं अपने कंपनी के चैट सपोर्ट से बात करता हूँ, वहाँ से या तो ऑर्डर कैंसिल हो जाता है, लेकिन मैं कस्टमर के पास जाता नहीं हूँ घर तक।
किसी भी तरह से टच नहीं हो।
नहीं, मैं किसी भी तरह से टच नहीं करता हूँ, न करने की कोशिश करता हूँ।
जितने भी हॉस्पिटल आसपास में उनके ऑर्डर आ रहे हैं और बाकी कस्टमर जैसे ऑर्डर करते हैं वो बहुत ही कम, बिल्कुल माइनस पॉइंट।
अभी आप लोग ध्यान रखते हैं कि कांटेक्ट न हो आप जो कस्टमर के पास जा रहे हैं, कैसे करते हैं?
यस, कस्टमर कहते हैं जैसे उनको फॉलो करते हैं, हाँ फोन करते हैं कि हम आ गए, तो वो जो कहते हैं you please keep there और keep whatever you will take, हम करते हैं।
क्या कोरोना वायरस के बाद आप लोगों की कमाई पर असर पड़ा?
जी बिल्कुल असर पड़ा है, क्योंकि लोग बाग डर रहे हैं बाहर का खाना खाने से। ऑर्डर हमारे पास आ नहीं रहे हैं। रेस्टोरेंट जो जैसे पहले ओपन होते थे उस टाइप का कुछ भी नहीं खुल रहा है। गिने चुने रेस्टोरेंट खुल रहे हैं और उनके पास भी ऑर्डर बहुत कम आ रहे हैं मैडम।
तो जैसे आपकी कमाई कितना कम हो गई है?
मैडम पहले हम दिन के 20 या 25 ऑर्डर हम डिलीवर करते थे, पर ऑर्डर पे हमें 35 रुपीज़ मिलते थे, और अब हम दिन के 3 या 4।
क्या कोरोना वायरस के आने के बाद से आप लोगों की कमाई पर असर पड़ा है?
या मैम, ये तो बहुत ज़्यादा असर पड़ा है। कुछ समय पहले हमारा काम बहुत अच्छा हो जाता था, जिससे हमें रेगुलर इनकम अच्छी हो जाती थी, पर इस समय पेट्रोल के पैसे निकालना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। Because हमारा क्या है, हम रोज़ कमाने रोज़ खाने वाले हैं। मतलब हमारी कंपनी कहती है आप जितनी डिलीवरीज करोगे हम आपको उतना ही अमाउंट देंगे, बट आजकल तो ये हो रहा है कि मुश्किल से 5-7 डिलीवरी ऐसे ही चल रहा है और जिसमें से 500 रुपये भी कवर नहीं हो पा रहे हैं और कंपनी एक्स्ट्रा पैसा देने के लिए तैयार नहीं है। बिल्कुल ही बहुत ज़्यादा असर पड़ा है।
अब नई छूट मिलने वाली थी, लेकिन अब एक डिलीवरी बॉय के पॉजिटिव निकलने से आपको लग रहा है कि कहीं लोगों में
बहुत बहुत फर्क पड़ा है। आज जैसे आप देख रहे हैं, आज हमारे सारे राइडर ऐसे ही खाली बैठे हुए हैं। कल इस समय ये लंच टाइम होता है मैम, इस समय हमारे पास बहुत ऑर्डर होते थे। मॉर्निंग से मैं आज मॉर्निंग में 7 बजे आया हूँ, जिसमें से सिर्फ 3 डिलीवरी हुई है, जिसमें से 5 से 6 घंटे मुझे हो गया यहाँ पे काम करते हुए। और कल इस समय हमारे 8-10 ऑर्डर थे। बहुत ज्यादा फर्क पड़ा है, बहुत ज्यादा।
हमें भी तो होने का डर है कोरोना, लेकिन हम भी बाहर निकल रहे हैं। कल को हमें कुछ हो गया तो हमारे बच्चों को कौन देखेगा?
ये इन्फॉर्मेशन कह रहा है कि आपको लास्ट ऑर्डर लॉग इन आज आप कितना है?
हाँ, 2 घंटे पहले से है, एक ऑर्डर भी नहीं मिला मैम।
हाँ, 2 घंटे पहले इसमें रुका, अभी तक एक ऑर्डर नहीं बचा, यानी 1 रुपए की अर्निंग नहीं हुई है अभी।
1 रुपये की अर्निंग नहीं हुई है मैम। जो भी हम आए घर से आए, पेट्रोल का पैसा जो भी है वो सब हमारी जेब का ही है मैम।
और कोई
हमें कोई फिक्स नहीं मिल
हमें कोई एक
हम 20-20 किलोमीटर दूर से आते हैं, 20 किलोमीटर जाना, 20 किलोमीटर आना, 100 रुपए का पेट्रोल तो ये हो गया।
रहा मैम।
आज और बुरा हो गया है, आज कितना
आज वो पिज्जा वाले डिलीवरी के संक्रमण होने से और असर पड़ गया है, रेस्टोरेंट में ऑर्डर ही नहीं है।
जैसा कि हमने अपने ऐप में भी दिखाया आपको कि आज हमारे ऐप पे एक रुपये का भी काम नहीं हुआ है मैम। ऐसे अगर होगा तो हम कहाँ जाएंगे?
कई रेस्टोरेंट खुल रहे थे वो भी बंद हो गए हैं।
हमें तो गवर्नमेंट भी सपोर्ट नहीं कर रही मैम। हमारी तो कंपनी कहती है लॉगिन करो।
हम हमारे परिवार मना करते हैं हमें घर से आने के लिए कि सबको अपनी सेफ्टी प्यारी है, अपने बच्चे प्यारे हैं, हमारी वाइफ को भी हम चाहते हैं वो बाहर ना निकले, लेकिन हमारी मजबूरी आर्थिक दिक्कत जरूरत से ज़्यादा हो गई है। हम 10 दिन घर बैठने के बाद फिर दोबारा मार्केट में फील्ड में आए हैं और इसका असर ये अभी तो जरूरत से ज़्यादा है, तकरीबन 2-2.5 महीने से पड़ना चालू हो गया था काम पे, क्योंकि क्या ऐसा नहीं है कहते हैं ये यहाँ पे तो लॉकडाउन हुआ अभी 20-22 दिन पहले हुआ है, लेकिन इस काम का असर बहुत 2-3 महीने पहले ही पड़ना चालू हो गया था। जहाँ जहाँ जैसे इन्फॉर्मेशन आ रही थी वैसे काफी जगह पता फर्क पड़ गया था कि लॉकडाउन तो 21-22 दिन पहले हुए, सिनेमा हॉल तो तकरीबन 1-1.5 महीने पहले बंद हो गए थे।
रोजी रोटी मजबूरी बनती है तो रोजगार आप अपने मन के विपरीत भी कई दफा चुनते हैं, लेकिन जब उस रोजगार में भी किसी महामारी का वार आ जाए तब आप क्या करें?
जितने भी डिलीवरी बॉयज हैं वो प्रतिदिन कमाकर खाने वालों के लोगों में शामिल हैं। आज कोरोना काल में प्रकोप उन पर भी है। जिस तरीके से एक मामला सामने आया है संक्रमण का, उससे अब सवाल उठ रहे हैं इस डिलीवरी को लेकर। लेकिन इनकी तरफ से आश्वासन यही है कि कॉन्टैक्टलेस यानी व्यक्ति से व्यक्ति के बीच संपर्क नहीं होता इस डिलीवरी में, तो लोग अभी भी ऑनलाइन पेमेंट के जरिए ऐसा कर सकते हैं। लेकिन अभी देखना है कि क्या वाकई इसका प्रभाव आने वाले दिनों में और विपरीत पड़ता है। कैमरा पर्सन सैयद मोहसिन के साथ श्वेता सिंह, दिल्ली, आज तक।
दिल्ली में एक पिज्जा डिलीवरी बॉय के कोरोना संक्रमित निकलने के बाद मुंबई में भी ऑनलाइन ऑर्डर्स करने वाले लोग डर गए हैं। मुंबई में जो डिलीवरी बॉय खाना डिलीवर कर रहे हैं, उनका आरोप है कि उनकी कंपनियों ने उन्हें कोरोना से बचाव के लिए जरूरी चीजें नहीं मुहैया कराई हैं। दूसरी तरफ कुछ होटल्स और रेस्टोरेंट ऐसे हैं जो पूरे हाइजीन और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए बेघर और मजदूरों के लिए खाना बना रहे हैं।
लॉकडाउन में पिज्जा खाना दिल्ली के 72 परिवारों को बहुत महंगा पड़ गया। एक पिज्जा डिलीवरी बॉय में 20 दिन से कोरोना के लक्षण थे, पर वो पिज्जा डिलीवर कर कोरोना का खतरा बांटता रहा। 14 अप्रैल को उसे कोरोना पॉजिटिव पाया गया। अब इन 72 परिवारों के साथ 17 दूसरे डिलीवरी बॉयज को भी क्वारंटीन में रखा गया है। जिस चेन के किचन से पिज्जा डिलीवरी की गई, उनका कहना है कि हमने तो पूरी सावधानी बरती थी, पर ऐसी घटना का होना दिखाता है कि कोरोना वायरस किसी को भी अपना शिकार बना सकता है। ये बात दिल्ली की थी, पर मुंबई में भी लोग खूब ऑनलाइन खाना ऑर्डर कर रहे हैं। जब हमने उनसे बात की तो उन्होंने बताया कि कोरोना से बचाव के लिए उन्हें सेफ्टी गियर नहीं दिए गए।
कंपनी ने ग्लव बोले थे कि देंगे करके, पर मैंने खरीदा, पर ऐसे जो ग्लव है वो कल मेरे बाइक चलाने की वजह से फट गए, तो मैं रोज परचेस नहीं कर सकता।
गिनाइए आपको कंपनी ने प्रोटेक्शन गियर के नाम पे क्या क्या दिया?
कुछ भी नहीं दिया है सर। और हम लोग को कहीं पुलिस रोकती भी है तो कोई कॉल नहीं उठाता है।
कोरोना संकट में मुंबई में एक बहुत बड़ा वर्ग प्रवासी मजदूरों और बेघरों का भी है। इनकी मदद के लिए मुंबई के सामर्थ्यवान लोग आगे आ रहे हैं। देश की एक बड़ी बैंकेट चेन वर्ली स्थित ब्लू सी बैंकेट हजारों लोगों को खाना खिला रहा है। इन्होंने अपना बैंकेट हॉल लाइव किचन में तब्दील कर दिया है।
Came to a standstill. We thought that this is the right moment to support the country and for the people who are stuck on the roads, the heroes of Bombay, of Mumbai, which are the police, the BMC hospitals, which are taking care. We should supply food for them. So we started off by giving them food out on our own, and after that, looking at the good work, a lot of NGOs and a lot of people supported us. So we are working with NGOs like YUVA, NAB, the National Association of Blind, Project Mumbai, to supply food all across Mumbai. The government and the police has supported us a lot in this whole venture.
इस किचन में करीब 30 लोग 30,000 लोगों के लिए खाना बना रहे हैं और कोरोना से बचने के लिए सोशल डिस्टेंसिंग और हाइजीन समेत हर नियम का पालन हो रहा है। बीएमसी ने यहां से खाना पिकअप करने के लिए बेस्ट की एसी बसें भी दी हैं।
पंकज उपाध्याय के साथ तनुश्री पांडे, मुंबई, आज तक।
कोरोना से बचाव और संक्रमण को रोकने के लिए दुनिया भर में वैक्सीन बनाने के प्रयास चल रहे हैं, लेकिन अभी तक इसमें सफलता नहीं मिल पाई। इस बीच गुजरात बायोटेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर GBRC ने कोरोना के जीन्स और इसके जीनोम के सीक्वेंस की खोज की है। इसे आप एक तरह की जीन कुंडली कह सकते हैं।
गुजरात बायोटेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर के जरिए कोरोना का जीनोम सीक्वेंस किया गया है। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद है डेप्टी डायरेक्टर इस इंस्टीट्यूट के। मैम, ये बताइए कि क्या आप लोगों का इन्वेंट जो आप लोगों ने किया है वो और कोरोना को रोकने में किस तरीके से वो मदद करेगा?
हमने अभी जो GBRC में किया है वो कोरोना का एक पूरा जीनोम जो है उसका सीक्वेंस हमने डिकोड किया है और ये जीनोम की सीक्वेंस हमको पता चलेगी तो उसके ऊपर से हम काफ़ी रिसर्च जो है वो शुरू कर सकते हैं। So basically this is like first step towards doing research in corona, whether it is vaccine development or it is identifying the potential drug molecules और या तो हम उसकी निदान की जो किट बनाते हैं, इन सब के लिए इसका फ़ायदा होगा।
मैम, ये जो रिसर्च आप लोगों ने किया है, किस तरीके से ये पूरा रिसर्च किया गया और इसका जो नतीजा आपको मिला है वो कितना डिफरेंट है?
सो बेसिकली ये जो रिसर्च है इसके लिए हमको श्री विजय भाई रूपानी हमारे माननीय मुख्यमंत्री और इनफैक्ट बायोटेक्नोलॉजी का ये सारा जो है वो ऑनरेबल PM जब यहाँ पे CM थे तब उन्होंने ये सब शुरू किया हुआ था। And he used to say that BT plus BT is equal to BT. So that is Bharat today plus biotechnology is equal to Bharat tomorrow. So in that connection हम लोग जो है ये जीनोमिक्स में हमारा सेंटर जो है उसका स्ट्रेंथ है और अलग-अलग जगह से हम लोग जीनोमिक्स की प्रवृत्तियां करते रहते हैं। जब ये कोरोना का महामारी हुआ तब केंद्र सरकार, राज्य सरकार ने हमको जो है इसका मंजूरी दिया होल जीनोम सीक्वेंस करने का और उसके बाद हेल्थ डिपार्टमेंट ने हमको सैंपल्स प्रोवाइड किए और हमने फिर उसमें से जो है एक पूरा जीनोम डिकोड किया है अभी।
मैम, इससे बेनिफिट क्या होगा? जो आप लोगों का अभी तक रिसर्च हुआ है उससे क्या फ़ायदा अब होगा?
जब होल जीनोम सीक्वेंस पता चलता है किसी भी सजीव का, यहाँ पे जो कोविड का जो जीनोम है, तो उससे जो है एक उसके सारे फंक्शंस क्या-क्या है वो हमें पता चलते हैं, वो कितना विरुलेंट है, इसका मतलब कौन से दुनिया में जितने वायरसेस अभी है कोरोना के उसमें किसके साथ हमारा ये सीक्वेंस मैच हो रहा है, इन सब बातों पे हमें पता चलेगा। फिर कौन से ड्रग पोटेंशियल मॉलिक्यूल्स हैं जो इसके अगेंस्ट में काम करेंगे, इस टाइप के बहुत संशोधन जो है वो जीनोम सीक्वेंस के आधार पे हो सकते हैं।
मैम, इससे वैक्सीनेशन भी बन सकता है?
वैक्सीन बनाने के लिए भी आपको वायरस को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब आप वैक्सीन बनाते हैं आप चाहते हैं कि उसमें से आपको पूरा पूरा जो है उसका इम्यूनिटी मिले। कौन सा रीजियन है जो ज़्यादा जल्दी बदलता है, कौन सा रीजियन उसका जो है वो स्टेगनेंट है, उनके जो एंटीजेनिक रीजियंस हम बोलते हैं जिसको हमारी इम्यून सिस्टम समझती है, तो उनका स्ट्रक्चर और वो सब कैसे बदल रहा है वो समझने में हमको जीनोम से काफ़ी फ़ायदा मिलता है।
मैम, एक चीज़ ये पूछना चाहते हैं कि टेम्परेचर इस पे इफेक्ट करता है?
देखिए, ऐसा अभी हमने कोई संशोधन में हमारा कोई अभी तक ऐसा हुआ नहीं है और इस डायरेक्शन में हम लोग अभी सोच भी नहीं रहे हैं। बट ये अभी कह पाना एक जीनोम के ऊपर से कि ये टेम्परेचर का इस पे इफेक्ट होगा या नहीं होगा, it is too primitive to say.